Hi everyone, this is Robin और एक बार फिर से मैं स्वागत करता हूं आपका इस प्लेटफॉर्म पे। तो देखिए, आज आपका ssc से रिलेटेड जितने भी एग्ज़ाम्स हैं उनका आ गया डेट्स। आपको पता है कि आपके एग्ज़ाम आने वाले दो तीन महीने में स्टार्ट हो जाएंगे। आपका ssc cgl की अगर कोई तैयारी कर रहा है तो उसका भी आ, तीन चार महीने बाद एग्ज़ाम है। एंड then अगर chsl के जो एग्ज़ाम बीच में लटक गए थे उनका भी डेट फाइनली आ गया है। So now you have the go. आपको पता है कि आपको किधर जाना है, आपको पता है आपकी डायरेक्शन क्या है। और इसी सेंस को फील कराते हुए मैं आपसे ये बोलता हूँ कि आप अपने डायरेक्शन को एक ऐसी मोड में ले जाइए जहाँ पर आपको अपने आप को मोटिवेट रखने का सबसे ज़्यादा ज़रूरत है। तो S.P Bakshi की अपनी इस बुक को रेफरेंस लेते हुए हमारी इस ईडीएम डिस्कशन सीरीज़ में B से शुरू होने वाले इडियम्स का ये होगा आपका सेकंड पार्ट। ये कुछ मेरे बारे में जानकारी। My name is Robin. तो चलिए हम अपने सेशन को स्टार्ट करेंगे और मैं कोशिश करूँगा कि आपके एग्जाम से पहले मैं आपके ईडीएम वन वर्ड्स को कंप्लीट करा पाऊँ। पहला आपके पास यहाँ पर ईडीएम है beside oneself. Beside oneself का अर्थ होता है अगर आप किसी चीज़ को लेकर बहुत ही ज़्यादा मन को भारी कर लेते हैं, यानी कि आप हर्ट हो जाते हैं किसी तरीके से। तो देखिए, अगर मैं ओरिजिन की बात करूं तो पहले क्या होता था, बिसाइड का अर्थ होता था जब आप किसी आघात से गुजरते थे, आपकी मेंटल कंडीशन ऐसी हो जाती थी जब आपको सेंस नहीं रहता था, आप बहुत ही ज़्यादा एक्सेसिव पेन में होते थे। तो अगर ईडीएम यहाँ पर हम यूज़ करते हैं बिसाइड वन सेल्फ, तो उसका अर्थ होता है टू फील एक्सेसिवली। एक्सेसिवली मतलब आपका मन भारी हो जाता है, आप दुखी होते हैं। Example, due to the accidental death of his wife he was beside himself with grief. तो दुख में वो बिसाइड वन सेल्फ था, हिमसेल्फ था, यानी कि उसको बहुत ही ज़्यादा दुख था अपनी वाइफ की एक्सीडेंटल डेथ की वजह से। तो ये हो गया आपका बिसाइड वन सेल्फ। नेक्स्ट है आपका बैड ब्लड। देखिए, बैड ब्लड का अर्थ होता है अगर आपके किसी के साथ बहुत ही ज़्यादा कटु संबंध होते हैं। कटु यानी कि बहुत ही ज़्यादा आपके बीच में अनबन होती है, आपके बीच में कभी बनती नहीं है, आप हमेशा दूसरे से लड़ते झगड़ते रहते हैं, आप कभी एक समझौते पर म्यूचुअली नहीं आए हुए होते हैं। तो ये ईडियम यहाँ से निकल कर आता है bad blood. Example, the riots have created bad blood between the two communities in India. तो भारत में दो कम्युनिटीज़ के बीच में क्या कर दिया, बैड ब्लड का रिश्ता क्रिएट कर दिया किसने, रायट्स ने, यानी कि दंगों ने। तो ये हो गया आपका बैड ब्लड, जिसका अर्थ होता है बेटर रिलेशंस। नेक्स्ट है आपका black and blue. Black and blue का अर्थ होता है अगर आपको किसी को बहुत ही you know अच्छे से आपने किसी की पिटाई कर दी है। अब ब्लैक एंड ब्लू का अर्थ क्या होता है, अगर किसी को कभी भी चोट लगी होगी तो आपको पता है उसका कलर थोड़ा सा ब्लैक एंड ब्लू कलर का हो जाता है। तो बस उसी सेंस पर ये बना है आपका ब्लैक एंड ब्लू, जिसका अर्थ होता है अगर आप किसी को क्या बहुत ही मर्सीलेसली पिटाई कर देते हैं तो वो हो जाता है आपका beat mercilessly. Example, the thief was beaten black and blue by police. तो पुलिस के द्वारा थीफ को क्या किया गया, बहुत ही बुरी तरीके से मारा गया, यानी कि इतना मारा कि उसको लाल पीला कर दिया, ऐसे समझ सकते हैं। तो ये ईडियम हो गया आपका ब्लैक एंड ब्लू।
नेक्स्ट है आपका बीट अबाउट द बश। इसका अर्थ होता है अगर आप किसी ऐसी बात को इस तरीके से कहते हैं कि आप टू द पॉइंट नहीं आ रहे हैं, आप बात को घुमा रहे हैं, तो उसका अर्थ होता है आपका ईडियम के रूप में बीट अबाउट द बुश। इसके ओरिजिन की बात करूं तो पहले क्या होता था मेडिवल टाइम में, जो हंटर्स होते थे वो कुछ ऐसे लोगों को हायर करते थे कि एक्चुअली में उनको जहाँ पर हिट करना होता था वो वहाँ पर नहीं करते थे, वो वहाँ पर एक्चुअली में जाकर इम्पैक्ट नहीं करते थे क्योंकि हो सकता है वहाँ से कुछ डेंजरस चीज़ बाहर आ जाए, तो उसके इर्द गिर्द क्या करते थे, मारा करते थे बुशेस में। तो उससे क्या होता था, आपने कुल मिलाकर एक ऐसा सेंस लगा लिया कि भाई हाँ, मैं जो चीज़ करना चाहता हूँ मैं उस पर आ नहीं रहा हूँ, मैं एक्चुअली में वो अपने एक्शन से दिखाना नहीं चाहता हूँ। तो बीट अबाउट द बुश का यहाँ पर अर्थ निकलता है कि अगर आप किसी बात को घुमा फिरा कर कहते हैं तो वो होता है आपका beat about the bush. Example, we should always come to the point and should not beat about the bush. हमें क्या करना चाहिए, हमेशा सीधे पूरे पॉइंट पर आना चाहिए और हमें बात को घुमाना फिराना नहीं चाहिए। नेक्स्ट है आपका beat the air. Beat the air का मतलब होता है आपका टू मेक यूजलेस एफर्ट्स, यानी कि ऐसे एफर्ट्स जिनका कोई भी यूज़ नहीं है। अब देखिए, आपको पता है कि अगर आप हवा में हाथ मारेंगे, हाथ पैर मारेंगे, जैसे बोलते हैं ना कि यार हाथ पैर क्यों मार रहा है, तुझे कुछ फ़ायदा तो हो नहीं रहा है, तो वहाँ पर बात होती है बीट द एयर, यानी कि आप ऐसे एफर्ट लगा रहे हैं जिनका आपको कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है। Example, some speakers merely beat the air in speech while preaching. तो बहुत से ऐसे स्पीकर्स होते हैं, बहुत कम वो ऐसे काम करते हैं, यानी कि बहुत ही मेयरली वो ऐसे यूजलेस एफर्ट्स लगाते हैं जब वो स्पीच वाइल प्रीचिंग देते हैं। तो ये हो गया आपका बीट द एयर. नेक्स्ट है आपका build castles in the air. तो देखिए, ये तो बहुत ही सुना सुना आपको इडियम लग रहा होगा कि अगर आप आ, हवाई you know किले बनाते हैं, आप मनगढ़ंत कहानियाँ बनाते हैं, आप कुछ भी सोचते हैं, एक सोच में डूबे रहते हैं, यानी कि आप महल बना रहे हैं हवा में, ठीक है। तो build the castles in the air मतलब टू मेक विजनरी स्कीम्स। आप अपने दिमाग में एक ऐसी स्कीम्स क्रिएट कर रहे हैं, ऐसा आइडिया क्रिएट कर रहे हैं कि आप अपने आप को बहुत ही प्लेजर फील कराना चाह रहे हैं, आप बस सोच रहे हैं। Example, many people who live in dreams build castles in the air and do not succeed in life. तो बहुत से लोग जो सिर्फ क्या करते हैं, ख्यालों में बस अपने किले बनाते रहते हैं, वो कभी भी लाइफ में सक्सेसफुल नहीं होते हैं। उनका काम ही होता है वो सिर्फ विजनरी, बस विजन्स विजन्स में डूबे रहते हैं। नेक्स्ट है आपका break the ice. Break the ice का अर्थ होता है अगर आप सपोज कीजिए यहाँ पर ग्रुप में बैठे हैं और आपके बीच में कोई बातचीत ही नहीं है, बहुत ही साइलेंस वहाँ पर बना हुआ है, ऐसी कंडीशन में अगर कोई आदमी पहले बोलना स्टार्ट करता है तो वो क्या करता है, वो एक साइलेंस को क्या करता है, ब्रेक करता है, जो कि बहुत देर से बना हुआ था। तो to speak first after a prolonged silence का अर्थ आप ईडियम में डिनोट करते हैं break the ice. Example, in the meeting Rajesh broke the ice and suggested the plan to solve the problem. Meeting में क्या किया, राजेश ने इनिशिएशन लिया क्योंकि वहाँ पर सब लोग शांत बैठे हुए थे और उसने सजेस्ट किया कि भाई हम प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, उसका उसने प्लान दिया। तो ब्रेक द आइस का अर्थ हो गया to speak first after a prolonged silence.
नेक्स्ट है आपका bring to book. Bring to book का अर्थ होता है कि आप अगर किसी को क्या करते हैं, पनिश करते हैं, या फिर आप उसको बताते हैं कि भाई ये चीज़ सही थी, तुमने गलत किया, अब उसका तुम्हें ये खामियाजा भुगतना पड़ेगा। अगर इसका आपका सेंस निकलता है तो वहाँ पर आप ईडियम यूज़ करते हैं ब्रिंग समवन टू बुक, यानी कि आप उसको दिखाते हैं कि देखो ये सही है, ये गलत है, आपको नहीं पता था, अब आप एक काम कीजिए, आप तैयार हो जाइए, आपको पनिशमेंट मिलेगी। Example, the manager was brought to book for his negligence, मतलब अपनी अनदेखी के कारण जो मैनेजर था उसको क्या किया गया, बॉट टू बुक किया गया, यानी कि उसको पनिश किया गया। सो ये था आपका ईडियम का एक और सेशन। आई होप आपको ये सेशन पसंद आया होगा। और देखिए एग्जाम आपके आ रहे हैं, रेगुलर बने रहिए, अपनी तैयारी को अच्छे से कीजिए, जो भी आप प्रैक्टिस कर रहे हैं, जो भी आप कर रहे हैं करते रहिए, बट आपको अपना मोटिवेशन लेवल हाई रखना है। सेशन को लाइक ज़रूर करें ताकि मुझे भी मोटिवेशन मिलता रहे, <laughs> ठीक है। तो Telegram और Instagram को आप ज्वाइन कर लीजिए, जहाँ पर वीडियो स्पेशल क्लासेस वगैरह के आपको लिंक मिलते रहते हैं। मैं नेक्स्ट पार्ट में मिलता हूँ आपके साथ, अपना ख्याल रखिए, take care, bye bye, thank you.